So today we will talk about chapter number 11, components of the environment and interrelationship. तो बच्चों ये चैप्टर में बाय द वे अर्थ के ऊपर आप जहां पर रहते हैं उसके आजू बाजू में काफी सारी चीजें हैं, जंगल है, मॉल्स है, बिल्डिंग्स है, मिट्टी है, पानी है, हवा है। ये सब चीज जो हमको मिली है नेचर की तरफ से एज अ गिफ्ट, और इसके बिटवीन में क्या रिलेशंस है that we have to look and we need to understand the importance of all of these components of the environment. So that's why we will read the paragraph and we will try to understand each and everything. As it is written, Earth is the only planet in the solar system that
Hi, ieduclass के इस यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। ये वीडियो देखने से पहले ये आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर ये आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज दूसरे फ्रेंड्स को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं और कमेंट सेक्शन जो नीचे वीडियो में है वहां पर कमेंट जरूर कीजिएगा। नाउ आप अपनी वीडियो देख सकते हैं।
Has received the gift of natural environment. If environment had not been there, we would not have existed. Human life is thriving because of the environment. Environment is driving force of survival, development and progress. काफी इंपॉर्टेंट मैसेज है। पूरे सोलर सिस्टम में Earth is the only planet जिसके ऊपर लाइफ है, नेचुरल एनवायरनमेंट है, और शायद अगर ये नेचुरल एनवायरनमेंट नहीं होता हम यहाँ पर एग्जिस्ट करते ही नहीं। ह्यूमन लाइफ आज जो तेज गति से चल रही है, मतलब हम लोग जो टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ रहे हैं, फार्मिंग में आगे बढ़ रहे हैं, सब प्रोडक्शन में आगे बढ़ रहे हैं, just because of natural environment. Environment हमें जीने के लिए इंपॉर्टेंट है, हमारा डेवलपमेंट उससे, उसके ऊपर बेस्ड है, और इस ह्यूमन बीइंग का प्रोग्रेस भी इसी नेचुरल एनवायरनमेंट के ऊपर डिपेंडेंट है। किसी भी चीज को खराब नहीं करना है, इन शॉर्ट नुकसान नहीं पहुंचाना है। The word environment which means surrounding cover. आपके आजू बाजू में जरा घूम कर देखो, अपने कमरे में नहीं, घर के बाहर आपको काफी सारी चीजें दिखाई देगी, वो सब आपका एनवायरनमेंट है। The environment is the cover of natural components around the earth. The environment is made up of lithosphere, hydrosphere, atmosphere and biosphere. ये चार नाम आप लोग अपने दिमाग में डाल के लॉक कर दो, मतलब कि इसको याद रखना, ये एजुकेशन जब तक आप लेते रहोगे तब तक ये काम की चीज है, उसके बाद भी काम आएगा। लिथोस्फीयर क्या है, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर एंड बायोस्फीयर, इसके चार के स्पेलिंग्स अच्छे से लर्न कर लेना, रिकमेंडेड है। <laughs> सो नेक्स्ट पैराग्राफ में लिखा है components of the environment. The environment is made up of four main components, मैंने अभी आपको बताया, जिसमें एक है लिथोस्फीयर, सेकंड है हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर एंड बायोस्फीयर। हम चारों के बारे में अच्छी तरीके से जानकारी लेने वाले हैं, तो स्टे ट्यून, पूरा वीडियो देखिएगा, छोड़ के मत जाना।
सो, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये अर्थ है। अर्थ आपको ब्लू, ग्रीन, व्हाइट सब अलग अलग कलर का दिखा रहा है। सबसे ज्यादा ब्लू है बिकॉज इसके ऊपर पानी है। यहाँ पर राइट साइड मैंने जो एक फोटोग्राफ लगाई है जिसमें चारों जो वर्ड्स एटमॉस्फेयर, बायोस्फीयर, लिथोस्फीयर और हाइड्रोस्फीयर मैंने एक पिक्चर फॉर्म में आपको समझाने के लिए रखा हुआ है। सो आइए चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर। यहाँ पर आप देख रहे होंगे लिथोस्फीयर के बारे में, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और बायोस्फीयर के बारे में कुछ ना कुछ लिखा है। सो हम एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ेंगे लिथोस्फीयर। नीचे फोटोग्राफ देखिए, ध्यान से देखिए। आप जब एक किसी वाटरमेलन को कट करते हैं तो ऐसी स्लाइस निकलती है ना, वैसे ही स्लाइस का ये फोटोग्राफ है। अर्थ को जब आप चीरोगे, कट करोगे तो अंदर से कुछ जमीन के टुकड़ों में ये लेयर मिलेंगे आपको। तो lithosphere is a solid crust, जमीन को ही लिथोस्फीयर कहते हैं। The soil is called lithosphere, which is a hard top layer of the earth. It is composed of rocks and minerals. हमारा जो ये लिथोस्फीयर है दो चीजों से बना हुआ है, rocks and minerals, and it is covered by a thin layer of soil. ये रॉक और मिनरल के ऊपर पतली सी एक लेयर होती है, वो सॉइल की होती है। Lithosphere has a multiple like it provides land for human settlement, agriculture, raw material. देखो भाई, हम जिस धरती पर रहते हैं वो भी लिथोस्फीयर है, जहां पर हम एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करते हैं वो भी लिथोस्फीयर है, जहां पर बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज काम करते हैं वो भी एक लिथोस्फीयर है। और आप देख सकते हैं लिथोस्फीयर का मैंने एक सिंपल फोटोग्राफ रखा हुआ है, कलरफुल। अगर आप ध्यान से इसको पढ़ोगे आपको समझ में आएगा लिथोस्फीयर कौन सी चीज है। आइए बात करते हैं नेक्स्ट पेज पे हाइड्रोस्फीयर के बारे में। यहाँ पर मैंने कुछ एनिमेटेड फोटोज रखे हैं पानी के, तो आप समझ गए होंगे हाइड्रोस्फीयर मतलब वाटर। इस अर्थ के ऊपर जहां जहां पर भी आपको वाटर मिलेगा, they are all known as hydrosphere, because all the low lying areas of the earth surface is surrounded by water. बिल्कुल सही, हमारे चारों तरफ पानी है, and they are all known as hydrosphere. It is comprised of various sources of water. हमें ओशन से पानी मिलता है, sea, lakes and rivers, ponds and etcetera etcetera, rain से भी। तो ये सारे के सारे हाइड्रोस्फीयर में गिना जाएगा। इवन जो ओशन है इसके पास रिच रिसोर्सेज है। ये ओशन में तो हम लोग गए नहीं है, मैं भी नहीं गया हूँ, बट अगर आप वीडियोस देखोगे नेट जियो पे, हिस्ट्री चैनल पे, तो आपको काफी सारी डिटेल्स मिलेगी इस ओशन के अंदर क्या है। एक बार जरूर इस दुनिया को देखना है। और इसी के लिए एक नया मूवी आ रहा है अवतार, जो पूरा हाइड्रोस्फीयर के ऊपर बेस्ड है कि हाइड्रोस्फीयर के अंदर कैसी दुनिया है, एक क्या बोलते हैं फिक्शन स्टोरी है। जरूर देखिएगा, इस जनवरी के महीने में आने वाला ये पोस्टर है, आप देख सकते हैं। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट पेज के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा एटमॉस्फेयर। जब भी आप घर के टेरेस पे जाओ या रोड पे खड़े हो तो ऊपर जा रहे देखना ऐसे आपको स्काई दिखाई देगा, तो वो स्काई एक्चुअली में एटमॉस्फेयर है। पढ़ते हैं, atmosphere is the layer of air that surrounds the earth. Atmosphere is made up of various gases, water vapour, dust particles, alkalis etcetera. Atmosphere एक अर्थ के आजू बाजू चारों तरफ आप देख सकते हैं, इस दोनों फोटोग्राफ में छोटी सी एक लेयर दिख रही होगी हवा की।
उसे ही एटमॉस्फेयर कहते हैं, जिसमें various types of gas, water vapour, dust particles, alkalis, ये सारे प्रोडक्ट से बना हुआ चीज है। अब इसका मेन काम क्या है, हम इसके बारे में क्यों पढ़ रहे हैं? बिकॉज एटमॉस्फेयर हमारे अर्थ को प्रोटेक्ट करता है। अब आप पूछो कि किस चीज से प्रोटेक्ट करता है? वो प्रोटेक्ट करता है सन से निकलने वाले हार्मफुल अल्ट्रा वायलेट रेज। आप देख सकते हैं राइट साइड ये निकल रहे अल्ट्रा वायलेट रेज। ये अल्ट्रा वायलेट रेज से हम बचते हैं। ये अल्ट्रा वायलेट रेज अगर हमारी स्किन पे गिरेंगे तो हमारी स्किन काली हो जाएगी, पूरी बर्न हो जाएगी, जल जाएगी। सो एटमॉस्फेयर में एक ओजोन लेयर नाम का गैस होता है, उसकी लेयर होती है, वो अल्ट्रावायलेट रेज को आने देता नहीं है। पर एक दुखद समाचार ये है कि हम इंसान, हम ह्यूमन बींग्स इतना सारा पोल्यूशन कर रहे हैं कि वो पोल्यूशन का जो धुआं है वो ऊपर जा रहा है और ओजोन लेयर में छेद कर रहा है, और उस होल्स की वजह से वो सन की जो सीधी लाइट है गरम गरम वो धरती पे आ रहे हैं और यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ रहे हैं और लोगों के घर के खर्च बढ़ रहे हैं, क्योंकि एसी डलवाना पड़ता है ना। <laughs> We are thankful to atmosphere for making us able to hear sound. बच्चों ये एटमॉस्फेयर है जिसकी वजह से हम सुन सकते हैं। मैं अगर कुछ बोल रहा हूँ, आपके पास स्पीकर से निकल के जो आवाज आ रही है वो हवा की वजह से है, एयर की वजह से। सो आज रेडियो, टेलीविजन, मोबाइल फोन्स में हम जो बातें कर सकते हैं, जो सिग्नल्स जाते हैं, ये सब पॉसिबल है एटमॉस्फेयर की वजह से। अगर एटमॉस्फेयर नहीं होता तो शायद ये सारी चीजें डेवलप ना भी हो पाती। तो जस्ट इमेजिन करो ये सब चीजों के बिना आप दुनिया में रह पाते क्या? सोचने वाली बात है। Let's go forward towards biosphere. ये पिक्चर को ध्यान से देखिए और मेरी बातों को सुनते जाइए। The part of lithosphere, hydrosphere, atmosphere, तीनों का एक हिस्सा है जहां लाइफ जिंदा रहती है, वो है बायोस्फीयर। बायोस्फीयर में रहने वाले जो एटमॉस्फेयर मतलब एयर, लिथोस्फीयर मतलब रहने के लिए लैंड और पीने के लिए पानी, हाइड्रोस्फीयर। कुछ लोग पानी में रहते हैं, कुछ लोग जमीन पर रहते हैं, कुछ हवा में उड़ते हैं। तो ये तीनों के लिए बहुत जरूरी है और तीनों अगर मेंटेन रहेंगे, साथ में मिलकर काम करेंगे तो ये दुनिया, ये अर्थ ऑलवेज हरा भरा रहेगा और सबकी लाइफ तंदुरुस्त रहेगी। So first line is a definition of biosphere. Biosphere में flora, micro organisms, human beings, ये सब मतलब पेड़ पौधे, एनिमल, पशु पंखी, जानवर, कीड़ी चींटी सब आ गया। Living beings obtain food and other necessities from the biosphere. हमारे घर में खाने पीने के आइटम हमारे आजू बाजू के लिथोस्फीयर मतलब ये पेड़ पौधों से मिलती है, पेड़ पौधों को हवा एटमॉस्फेयर से मिलती है, पेड़ पौधों को पानी हाइड्रोस्फीयर से मिलता है। ये सब एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है। सो हमें इन सबको प्रिजर्व करना है, मतलब कि बचाना है। हालांकि ये टॉपिक खत्म हो गया तो थोड़ा आगे बढ़ते हैं। बच्चों हमने फोर components of environment देख लिए, अब हमें बात करना है how many types of environment है। हम जो पढ़ रहे हैं फिलहाल हमारे पास दो टाइप के एनवायरनमेंट है। एक जो नेचर ने बनाया है उसे नेचुरल एनवायरनमेंट कहेंगे, दूसरा हमने बनाया है। ये जो शहर है, जिस सिटी में आप रह रहे हो वो सिटी सिटी नहीं था, पहले जंगल था। तो बनाया किसने? इंसान ने ना, तो इसीलिए वो मैनमेड एनवायरनमेंट हो गया। और जो नेचर ने जंगल बनाया वो नेचुरल एनवायरनमेंट हो गया।
Natural environment includes biological components जैसे कि flora, fauna and human beings, and जो इनऑर्गेनिक चीजें हैं मतलब कि एबायोटिक जो जिंदा नहीं है, जैसे कि लैंड, वाटर, एयर, ये सब भी कंपोनेंट्स है। तो नेचुरल एनवायरनमेंट के दो कंपोनेंट्स है, एक है बायोटिक मतलब कि जिंदा चीजें और दूसरा एबायोटिक मतलब सारी नॉन लिविंग थिंग्स। सो ये दो कैटेगरी हो गई हमारी components of the natural environment का। Man made environment is created by humans intellect by interacting with biotic. Human क्या करता है, बायोटिक और नॉन बायोटिक चीजों को मिक्स करके कोई ना कोई नई चीज बनाता रहता है, या तो फिर बायोटिक से बायोटिक, अबायोटिक से अबायोटिक कंपोनेंट्स और अपना खुद का एनवायरनमेंट अपनी नीड्स के हिसाब से बनाता है। सो, बात करते हैं मैन मेड एनवायरनमेंट के बारे में। Man interacts with surrounding environment, he makes changes in according to his need. In ancient times, man lived a nomadic life and adapted the environment according to his own needs. His life was simple and his needs were limited. So all his needs were met from surrounding environment. As the time passed, changes occurred and needs also increased. Man learned how to use and change the environment. As a result, production increased in agriculture, animal husbandry due to invention of the wheel, industrial revolution. And this man-made environment is also known as a cultural environment. हम ह्यूमंस किससे इंटरैक्ट करते हैं, जितनी भी चीजें हमारे आजू-बाजू उसका हम उपयोग करते हैं, वी यूज देम, हम उसमें थोड़े चेंजेस लाते हैं, हमको जैसा चाहिए वैसा हम घर बना लेते हैं, हमको जैसे चाहिए वैसे पेड़ उगा देते हैं, हमको जैसे चाहिए वैसे नदी, डैम सब कुछ बना लेते हैं। तो ये क्या हुआ, हमारे हिसाब से मॉडिफाई किया हुआ एनवायरनमेंट, जिसे हम कहेंगे मैन मेड। अब मैं पहले के जमाने की बात करूं तो इंसान रहता था नोमेडिक, घूमता रहता था पूरे जंगल में। तो उसकी लाइफ कैसी थी, उसको लाइफ, उसको जितनी भी चीजें चाहिए थी उसको सराउंडिंग एरिया में से मिल जाती थी, क्योंकि उसकी इतनी सारे डिजायर्स नहीं थे, जरूरत नहीं थी। पर आज टाइम बदल गया, लोगों की जरूरतें बढ़ती गई, इसीलिए एनवायरनमेंट मतलब कि मैन मेड एनवायरनमेंट धीरे धीरे बनता जा रहा है। मैन मेड एनवायरनमेंट का दूसरा नाम है कल्चरल एनवायरनमेंट। आगे बढ़ेंगे, आप ये फोटोग्राफ देख लीजिए, पहाड़ है, रिवर है, खेत है, गांव है, रोड है, सब कुछ एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट। एक छोटी सी तस्वीर में काफी सारी चीजें, ये किसी के द्वारा ड्रॉ की गई पेंटिंग है and it's a very beautiful. ये हमारा खूबसूरत एनवायरनमेंट है जिसको हमें वैसे ही बरकरार रखना है और यही आज का लेसन का आपका एक टीचिंग है, मतलब आपको जो सीखना है वो यही है, क्योंकि इसका इस्तेमाल गलत तरीके से मत करो, ना करने दो किसी को। आइए बात करते हैं मोस्ट, आइए बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंटली पानी के बारे में। काफी सारे बच्चे सोच रहे होंगे ये क्या पढ़ने का, बट जस्ट इमेजिन आपके हाथ में जो पानी की बोतल है, आप जब स्कूल में ले जाते हो या फिर होटल में बैठते हो तो वो बीस रुपए वाली जो पानी की बोतल होती है वो कितनी महंगी है।
हर एक पर्सन उस ट्वेंटी रुपीज बोतल को अफोर्ड कर सकता नहीं है। काफी सारे लोग जिसके घर में पानी पहुंचा भी नहीं है नल से, गवर्नमेंट का पानी, तो वो लोग को पता होता है वाटर के इंपॉर्टेंस क्या है। जिसको पानी मिलता है उसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं लगता है। बट ये सुनिए, समझिए और फिर वाटर का इंपॉर्टेंस आप मुझे कमेंट में लिख कर बताइए। सो, सबसे पहले बात करेंगे इस धरती के ऊपर कहाँ कहाँ कितना कितना पानी डिस्ट्रीब्यूटेड है। The area of water on the earth is more than the land area. बिल्कुल सही, मैंने आपको पहले एक अर्थ का फोटोग्राफ दिखाया था, लगभग 70% के आसपास हमारे धरती के ऊपर पानी ही पानी है, बट वो पानी हमारे काम का नहीं है। लिखा है 71% ऑफ द अर्थ सरफेस पानी से कवर्ड है, जिसमें ocean water body has a huge, सबसे बड़ी वाटर बॉडी है ओशियन। और इस धरती के ऊपर there are total 4 main oceans हैं, Pacific, Atlantic, Indian and Arctic ocean. ये सारे ओशियन से ये कनेक्टेड एक दूसरे से, ये काफी बड़े very deep and wide oceans हैं, जिसमें से पैसिफिक ओशियन, वहां पर एक ट्रेंच है, मरीना ट्रेंच, ये सबसे डीपेस्ट है। यहाँ पर लिखा है 11, मतलब 10 टू 11 किलोमीटर डीप है, पूरा का पूरा माउंट एवरेस्ट उसके अंदर डूब जाएगा, उतना डीप है ये हमारा ocean. Most of the water on the earth is saline. Saline मतलब खारा पानी, नमक वाला पानी है, इसलिए हम दरिया का पानी यूज कर सकते नहीं है। It is mainly found in ocean and seas. The main source of fresh water है ice glacier, ground water, lakes of fresh water, rivers and etcetera. बारिश का पानी फ्रेश है, बारिश का पानी कहाँ जाएगा? रिवर में, लेक में, तो वो हमारे लिए पीने लायक पानी है। जो बड़े-बड़े बर्फ के पहाड़ है, अगर वो पिघलेंगे तो वो फ्रेश वाटर रिलीज करेंगे, तो वो पानी पीने लायक है। बाकी कोई पानी डायरेक्ट पीने के लायक नहीं है, उसको क्लीन करना पड़ता है, नमक निकालना पड़ता है। सो ये बात करते हैं अब थोड़ी सी पानी के बारे में। यहाँ पर आप टेबल ध्यान से पढ़ लेना, इसमें से डेफिनेटली एग्जामिनेशन में कोई ना कोई क्वेश्चन बन के आएगा। Sea waves, sea waves arise from various forces. Normal waves are created by the wind blowing over the sea surface. High waves are formed by whirlwind or storm. When these waves reach the coast, they cause heavy damages. Video में देख पा रहे होंगे कि सी वेव्स कैसे ऊपर नीचे हो रहे हैं। कुछ सी वेव्स बहुत वीक होते हैं, कुछ ताकतवर होते हैं, और यही सी वेव्स जब कोस्टल एरियाज पे टकराते हैं तो काफ़ी सारी तबाही मचाते हैं। तो पानी काम की भी चीज़ है और पानी तबाही भी मचाते हैं, क्योंकि इट्स ऑल अबाउट नेचर। अब मैं बात करना चाहूंगा नेक्स्ट एक वर्ड है tides, ebbs. Twice a day sea level rises and fall periodically. दिन में दो बार क्या होता है, एक बार पानी दरिया की तरफ आता है फुल और 12 घंटे के बाद वो पानी चला जाता है दूर। तो दिन में ये घटनाएं होती रहती है, उसे कहते हैं टाइड्स, एब्स। आप ये फोटोग्राफ देख सकते हैं। यहां पर सन, अर्थ और मून का क्या चक्कर है वो हमें पढ़ना पड़ेगा तो समझ में आएगा।
और समझने के लिए स्टे ट्यून, यहां पर बैठे रहिए अपनी सीट के ऊपर, हिलना नहीं, और ध्यान से सुनते रहना और देखते रहना। This phenomena of rising and falling of sea is called tide and ebbs. पानी दरिया के किनारे आता है उसे टाइड और चला जाता है उसे एब कहते हैं। At the time of high tide, sea waves bulges towards the shore, while at the time of ebb, the sea water returns to the sea from the shore. The time intervals between two tides is about 12.25 hours. हर 12 घंटे में एक बार, एक बार पानी दरिया के नजदीक आता है तो एक बार पानी दरिया से काफी दूर चला जाता है। Tide occurs on the earth due to gravitational force. Gravitational force के कारण ही ये होता है और यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स का चक्कर यहाँ पर है। अर्थ का भी ग्रेविटेशनल फोर्स है, मून का भी और सन का भी है, पर सबसे बड़ा सन है। अगर बीच में मून आता है तो उसका भी रोल होता है और मून दूर चला जाता है उसका रोल खत्म हो जाता है। So tides occur on earth due to gravitational force of the sun and moon. The mass of the sun is more than the moon, but it is far away from the earth. So gravitation force of moon is more on the earth. Earth के ऊपर सन से ज्यादा हमें ग्रेविटेशन फोर्स लगता है मून का, क्योंकि मून नजदीक है ना, सन काफी दूर है, काफी दूर। Different parts of the earth face the sun and moon at a different time, so tide also come at a different times. कई कई बार ये मतलब हर वक्त सेम टाइम पे टाइड्स एंड एब्स होना इट्स नॉट पॉसिबल, ये थोड़ा आगे पीछे चलता रहता है। पूर्णिमा का दिन और अमावस का दिन जो होता है, the sun, the earth and the moon comes almost in a straight line. ये न्यू मून का देख सकते हो, मून बीच में आ गया है और फुल मून के दिन मून पीछे चला गया है। आप देख सकते हैं एक फोटोग्राफ दिखाई गई है। So this condition result in high tides, but when the moon is in the first last quarter में होता है तो इससे बनता है लो टाइड्स। हाई टाइड्स यहां पर बनता है ये न्यू मून के दिन, और फुल मून के दिन लो टाइड्स होते हैं, जैसे आपने वीडियो में देखा। आइए बात करते हैं ओशियन करंट्स के बारे में। Like the rivers on the earth, the ocean also have a huge amount of water. हाँ, ओशियन में भी पानी बहता रहता है, उसके भी बहुत ताकत होती है। थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स से ये ओशियन एक ही डायरेक्शन में घूमते जा रहे हैं, घूमते जा रहे हैं, क्योंकि अर्थ भी घूम रहा है ना, अर्थ घूम रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स, ये सारे फोर्स लगने के कारण अर्थ के ऊपर का पानी भी गोल गोल मूवमेंट करता रहता है। And this currents are called ocean currents. This currents are hot और कोल्ड। ये करंट्स गर्म भी हो सकते हैं, ठंडे भी, मतलब हॉट और कोल्ड दोनों में से एक हो सकते हैं। The main cause of currents वो है सोलर एनर्जी, सूर्य की एनर्जी, वो सोलर एनर्जी की वजह से ये करंट्स होते हैं। दूसरा रिस्पॉन्सिबल फैक्टर है विंड, तीसरा पानी के अंदर जो सॉल्ट है वो, और चौथा है अर्थ का रोटेशन। ये चार फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है फॉर द ओशियन करंट्स के लिए। मोस्टली हॉट वाटर मतलब जो हॉट करंट्स होते हैं वो इक्वेटर की तरफ से गर्म पानी होता है और वो पोल्स की तरफ जाते हैं, इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाता है हॉट वाटर करंट्स, जिसे ओशियन करंट्स कहेंगे, और पोल से आते हैं इक्वेटर की तरफ। यही दिशा है, इक्वेटर से पोल, पोल से इक्वेटर, ऐसे रिलेशन उनका बना रहता है और ये करंट्स बहते रहते हैं। हॉट मतलब इक्वेटर से पोल्स की तरफ और कोल्ड करंट्स मतलब पोल से इक्वेटर की तरफ। Inter relationship among the components of the environment.
अंदर अंदर कैसे रिलेशन है सबके देखते हैं। Man is the centre of all components of environment. इस सभी एनवायरनमेंट का मेन सेंटर है इंसान, मतलब कि human being man. The different components of the environment are concerned with one another by physical cycles. The cycles are influenced by human activities. जो साइकिल चलती रहती है वो हमारी एक्टिविटीज की वजह से चलती रहती है। सो नेचर में सब होता रहता है ना, यूसेज ऑफ प्लांट्स, एनिमल्स, पानी, ये हम तो करते हैं, अदरवाइज वो वही का वही पड़ा रहेगा। The cycles are influenced by human activities. Man does excavation, हम लोग खुदाई करते हैं लिथोस्फीयर के अंदर, हम मिनरल्स बाहर निकालते हैं। ह्यूज पीट्स आर, हम लोग बहुत बड़े बड़े खड्डे बनाते हैं इसके कारण, और ये पीट्स पानी से भर जाते हैं तो क्या बन गया, वो हाइड्रोस्फीयर बन गया, उसे हम कहेंगे पॉन्ड या lake. As a temperature in the atmosphere, जब एटमॉस्फेयर में टेम्परेचर राइज होता है, द वाटर जो हाइड्रोस्फीयर में वो इवापोरेट होके, मतलब कि पानी का भाप बन के हवा में चला जाता है एंड एटमॉस्फेयर के साथ मिक्स हो जाएगा, और वही एटमॉस्फेयर मिक्स होने के बाद रेन लेकर पानी की तरह नीचे गिरने लगेगा। सो आफ्टर ऑल ये सब हम ही कर रहे हैं। सो जो मॉइस्चर है एटमॉस्फेयर में कूल होता है, कंडेंस, फिर क्लाउड फॉर्म करता है and the flow of that water causes soil of erosion, और इसकी वजह से हमारे सॉइल खराब भी होता है अगर तेज बारिश आई तो। सो वेरियस लैंडफॉर्म्स बनते जाते हैं वही ह्यूमन के कारण, हम ही जो छेड़छाड़ कर रहे हैं इस नेचर के अंदर, जिसकी वजह से। Moreover various human activities are interconnected. हम काफी सारी चीजें करते हैं इकोसिस्टम को मेंटेन करने के लिए, पर हम लोग काफी सारे लोग एजुकेट नहीं है इसलिए मेंटेन नहीं कर पाते, वो और वर्स्ट कंडीशन में डाल देते हैं हमारे एनवायरनमेंट को। एनवायरनमेंट का उपयोग करिए लेकिन थोड़ा सोच समझ करके। आइए आगे बात करते हैं पॉल्यूशन के ऊपर हम बात करेंगे। हम लोग इस चैप्टर में कंपोनेंट्स देखे, हमने एनवायरनमेंट देखे, हम इसी एनवायरनमेंट को हम पॉल्यूट कर रहे हैं, हम इसके बारे में बात करेंगे। Human beings use their intellect to use various components of the environment to satisfy the needs. Mahatma Gandhi said that pollution is the act of polluting the natural environment through human activities. Mahatma Gandhi ने एक बार कहा था कि पॉल्यूशन ही एक ऐसी एक्टिंग है, मतलब लोगों का काम है जो इंसानों की एक्टिविटी से ही इंसान का नेचुरल एनवायरनमेंट वो खुद बिगाड़ते हैं। हम ही तो वैसा काम करते हैं, कोई पशु पंखी जानवर तो ये सब करता नहीं है, और ना अपने आप भगवान ये सब करते हैं कि सब एनवायरनमेंट गंदा हो जाए, पानी गंदा, हवा गंदी, सब पॉल्यूशन एक्टिविटीज हम ही लोग करते हैं। आइए आगे बात करते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में। कंपोनेंट्स पॉल्यूटिंग द एनवायरनमेंट कौन से कौन से हैं। जितने भी कंपोनेंट्स हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहे हैं उसे पॉल्यूटेंट्स कहते हैं। याद रखना, ये डेफिनेशन एग्जाम में आ सकता है। The environment is polluted when resources are used unrestrictedly and indiscriminately. The sharp zest of human development, industrialization and mechanization are responsible for pollution of environment. ये एनवायरनमेंट पॉल्यूट तभी होता है जब हम रिसोर्स का यूज करते हैं बिना किसी रिस्ट्रिक्शंस के, बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन से, हम कुछ चेक नहीं करते और यूज करने लगते हैं कि आगे जाके इसका क्या होगा। ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए, इंडस्ट्रीज को बढ़ाने के लिए, मशीन्स को चलाने के लिए हम सारी चीज़ों को उपयोग करने लगते हैं।
इतना स्पीड में उपयोग कर रहे हैं कि नेचुरल एनवायरनमेंट्स एक दिन खत्म हो जाएंगे। खत्म तो हो जाएंगे, वो तो प्रॉब्लम आने ही वाला है, बट हम लोग जो पोल्यूशन कर रहे हैं और उसको जल्दी से खत्म कर रहे हैं, वो एक बहुत बड़ी और गलत बात मुझे लग रही है। आपको क्या लग रहा है वो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो मुझे। At present land pollution, water pollution, air pollution and noise pollution are increasingly very fast. ये सारे पॉल्यूशन बहुत तेज गति से बढ़ रहे हैं। Pollution causes an adverse effect on the environment, human life, living things. Pollution से होता क्या है, हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर असर पड़ती है, ह्यूमन लाइफ पे असर पड़ती है, लिविंग थिंग्स, ह्यूमन लाइफ हम जो इनहेल करते हैं, अगर गंदी हवा गई तो, पानी पिया, गंदा पानी पिया तो, गंदा खाना पका कर खाएंगे तो सोचो क्या होगा। We need to take immediate steps to preserve the environment and prevent its harmful effects. हमें आज ही आज, मतलब आज से ही सोचना शुरू करना पड़ेगा कि हम कैसे इस रिस्पेक्टफुली, मतलब किस, हम कौन से कौन से तरीकों से इस चीज़ों का उपयोग करें ताकि वो पोल्यूशन क्रिएट ना करे और आगे आने वाले जो ह्यूमन लाइफ हो वो बेटर लाइफ बने और ये अर्थ भी खिला खिला रहे। आप देख सकते हैं लैंड पोल्यूशन के बारे में लिखा है, उसको कैसे बचा सकते हैं, फिर लिखा है वाटर पोल्यूशन के बारे में, उसको कैसे रोक सकते हैं, और एयर पोल्यूशन के बारे में। आइए चलिए फटाफट से बात करते हैं इसी तीनों पोल्यूशन के बारे में। सो, यहाँ पर लिखा है a change in a soil quality और its nutrients is called land pollution. Land pollution is not easily felt. Land pollution is on rise around the world. Disposal of household solid waste, water, setting up industries on fertile and agricultural land, discharge or contaminated water used in industries, open land, industry, disposal of industrial solid waste on land, excavation activities, construction activities, chemical fertilizer use for agriculture, over irrigation, over usage of insecticides, along with it as well as use of plastic are responsible for land pollution. So भाई दोस्तों, छह अगर सॉइल बहुत अच्छे क्वालिटी में, अगर उसकी क्वालिटी बैड कंडीशन में चली जाए तो समझो लैंड पॉल्यूटेड हो चुका है। हमें लैंड पॉल्यूशन तुरंत पता नहीं चलता, कुछ सालों के बाद पता चलता है, क्योंकि हमने हमारे घर के कचरे वहां पर फेंके, इंडस्ट्रियलिस्ट लोगों ने उनके फैक्ट्री में से निकलने वाले कचरे वहां फेंके, पानी में फेंके, जमीन पे फेंके, लोगों ने गलत तरीके से एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर अपनी फैक्ट्री सेटअप कर दिए और विशेष फैक्ट्रीज के सेटअप करने के बाद वो कचरा आजू बाजू के रिवर में फेंक रहे हैं। हम ओपन लैंड का इस्तेमाल करते हैं कचरा फेंकने के लिए, सॉलिड वेस्ट को फेंक रहे हैं, जमीन को ज्यादा से ज्यादा खोद रहे हैं। हम काफी सारी चीजों को बिना सोचे कर रहे हैं। हम मतलब काफी सारे लोग जिसको सिर्फ प्रॉफिट चाहिए, आगे का फ्यूचर नहीं चाहिए। आज की तारीख में वो लोग प्रॉफिट कमा लेंगे, लेकिन फ्यूचर में क्या करेंगे, वो प्रॉफिट का इस्तेमाल कहाँ करेंगे, बिकॉज आगे फ्यूचर बचेगा तब ना। तो दोस्तों ये सब के सब चीजें लैंड पॉल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है।
और इसमें से आप भी हो, क्योंकि आप वो प्लास्टिक के रैपर वाले पैकेट्स खा खा के फेंकते हो ना, तो आप भी गुनहगार हो। शायद मैंने भी कभी फेंका हो तो मैं भी गुनहगार हो सकता हूँ, बट ध्यान रखिएगा नेक्स्ट टाइम से ऐसा नहीं होना चाहिए। Pollution has occurred in Punjab due to excessive use of nitrogenous chemical fertilizers, due to excessive use of chemical fertilizers in Hoshiarpur, Bhatinda district of Punjab and Rohtak district of Haryana. The water of the wells has been contaminated to a dangerous level. As a result, the people living there have become victim of various diseases. There is a high prevalence of cancer, intestinal and urinary diseases. My God, काफी चौंकाने वाली चीजें हैं। पॉल्यूशन इतनी हद तक चला गया है कि पंजाब में लोग खेतों में नाइट्रोजीनियस केमिकल फर्टिलाइजर इतना डालते हैं, इसकी वजह से सारा केमिकल फर्टिलाइजर जमीन के नीचे उतरता है, specially Bathinda, Hoshiarpur district of Punjab और रोहतक डिस्ट्रिक्ट ऑफ हरियाणा में। वहाँ की जमीनों में जो वाटर का जो कुआँ है उसके अंदर भी केमिकल मिक्स हो रहा है और ये लोगों की हेल्थ के लिए काफी खतरे की घंटी है। काफी डिसीजेस फैल रहे हैं, कैंसर है, पेट का प्रॉब्लम है, यूरिन का प्रॉब्लम है, और ये आगे जाके सोचो क्या-क्या हो सकता है। तो ये एक चौंकाने वाली घटना हो रही है। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ चीजें लिखी हुई है, मैं फटाफट से पढ़ के बताना चाहता हूँ। पेस्टिसाइड्स और केमिकल फर्टिलाइजर्स के जगह पर हमें organic, indigenous fertilizers, green manure use करना चाहिए। पेस्टिसाइड्स को प्रॉपरली स्प्रे करना चाहिए, सॉलिड वेस्ट को सॉर्ट करना चाहिए और लास्ट में हो सके तो रीयूज करो, फिर प्रॉपर तरीके से डिस्पोज करो। प्लास्टिक और सॉलिड वेस्ट को रिसाइकल और रीयूज करना सीखो, एक बार यूज करके डायरेक्ट फेंक मत दो। Drip and sprinkler irrigation system use करो ताकि पानी का बचाव हो सके। आगे बात करते हैं ये गंदे गंदे पानी के बारे में जिसे हम वाटर पोल्यूशन कहते हैं। इसलिए होता है कि दोस्तों हम, अ, काफी सारे इम्प्योर चीजें मतलब कचरा हम वेस्ट इसमें डाल देते हैं, जैसे गटर का पानी हो गया, इंडस्ट्री से निकला हुआ पानी हो गया, leakage of mineral oil carriers बड़े बड़े होते हैं उसमें से ऑयल निकल गया, खेतों में से निकला हुआ फट-, केमिकल फर्टिलाइजर वाला पानी, पेस्टिसाइड्स वाली दवाएँ, colour, grease, oil, plastic, paper, cloth, rubber चप्पल, काफी सारे लोग नदी में डालते हैं और नदी को कर देते हैं पॉल्यूटेड, चाहे वो लेक हो, रिवर हो या ओशन। अगर आपने वाटर को पोल्यूशन किया वो उसे वाटर पोल्यूशन ही कहा जाएगा। तो उसको रोकने के लिए हमें हाउस होल्ड एक्टिविटीज जितनी भी होती है, कोई भी चीज को, मैं तो कह रहा हूँ फ्लावर को भी हमें वहाँ जाके नहीं फेंकना चाहिए। हम आज अगर हम फेंक रहे हैं तो हमको देखकर चार लोग और फेंकने आएँगे। यार सोच समझ करके कोई ऐसी जगह पे डालो जहाँ पर पाप भी ना लगे और लोग गंदगी भी ना फैलाए। तो ऐसा सोचो आप लोग और फ्यूचर में ट्राई करो कि वाटर पोल्यूशन ना हो और बेटर लाइफस्टाइल बने, मतलब बेटर लेक बने, वो बेटर रिवर बने जहाँ पर आप फ्यूचर में जाके नहा सको, मजे ले सको। स्ट्रिक्ट कंट्रोल होना चाहिए डिस्पोजल ऑफ वेस्ट वाटर। हाँ भाई, सरकार को स्ट्रिक्ट रूल्स फॉलो करने चाहिए, लोगों के ऊपर स्ट्रिक्टनेस लाना चाहिए, पनिश करना चाहिए, सब जगह पे देख रेख रखनी चाहिए। खाली कैमरे लगा देने से या नियम बना देने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाली है।
Consumption of substances that pollute the water. हाँ, आजकल लोग हर एक चीज में plastic, plastic cup, plastic plate, plastic bag, सब कुछ प्लास्टिक। प्लास्टिक कप में चाय पीना, प्लास्टिक कप में बॉर्नविटा पीना, प्लास्टिक कप में सोडा पीना, प्लास्टिक कप में पानी पीना, दिस नॉट हेल्दी। इसकी वजह से आपकी हेल्थ खराब हो रही है, ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, एयर पॉल्यूशन। आप दो तस्वीर को देख के काफी सारी चीजें समझ रहे होंगे। जो industries, factories, thermal power plants और गाड़ियों से निकलने वाला जो एमिशन होता है गैस, वो बहुत ही हार्मफुल होता है, डेंजरस होता है, क्योंकि उसके अंदर कार्बेनियस कंपाउंड होते हैं। स्पेशली जो पेट्रोल डीजल से व्हीकल चलते हैं वो लोग nitrous oxide, carbon monoxide, benzopyrene and carbon dioxide नामक खतरनाक गैस छोड़ते हैं और जो हमारे लंग्स के लिए काफी नुकसानकारक है, काफी अनफिट है। तो जितने भी पॉल्यूटेंट्स हैं जो इंक्रीज हो रहे हैं डे बाय डे, क्योंकि हम लोग माइनिंग कर रहे हैं, गाड़ियाँ बहुत यूज कर रहे हैं, हम लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज नहीं कर रहे हैं, हम सॉलिड एग्रीकल्चर वेस्ट को जला रहे हैं, इंसिनरेशन लिखा हुआ है मतलब बर्निंग, इसके कारण पॉल्यूशन बढ़ रहा है। कौन जला रहा है? ये फैक्ट्री ओनर्स जो माइनिंग करके फिर फैक्ट्री में जला जला के सारे प्रोडक्ट बना के बेच रहे हैं। हमारी नीड्स को सेटिस्फाइड करने के लिए ये लोग बना रहे हैं, ये लोग पैसे कमा रहे हैं और हम लोग जलसा कर रहे हैं। सो एयर पोल्यूशन को कंट्रोल में लाने के लिए गवर्नमेंट को लॉज बनाने और स्ट्रिक्टली फॉलो करने पड़ेंगे। ये तो सबसे पहली बात है मेरी तरफ से, और आप लोग को भी कहना चाहिए गवर्नमेंट को। स्मोक फिल्टर करने के लिए, टॉक्सिक गैस को फिल्टर करने के लिए कुछ टेक्नोलॉजी का उपयोग करना चाहिए या फिर डेवलप करना चाहिए। कोल, पेट्रोल, डीजल ये सबको धीरे धीरे कम करना चाहिए और हमें ग्रीन एनर्जी जैसे C N G, P N G, solar energy, electric energy का उपयोग करके हमारे व्हीकल्स चलाने चाहिए। काफी सारी चीजें जो गैस के ऊपर, पेट्रोल डीजल के ऊपर चलती है उसको रिड्यूस कर दो एकदम, और C N G, P N G, solar energy के ऊपर आ जाओ। लोगों को अवेयरनेस फैलाओ, लोगों को बताओ, अगर कोई गलती कर रहा है तो उसको समझाओ कि ये चीज मत कर, तू एयर पोल्यूशन कर रहा है और खतरे की घंटी तेरे पास नजदीक आ रही है, तो फ्यूचर में मरने जा रहा है जल्दी। PUC should be strictly enforce. एक साइलेंसर नाम की चीज होती है गाड़ी के पीछे, वहां से काला काला धुआं निकलता है। वो काला धुआं या व्हाइट धुआं निकलना नहीं चाहिए। इसके लिए छह महीने में एक बार आपकी गाड़ी का चेकिंग होना चाहिए, वो गैस हार्मफुल है कि नहीं है। तो इसके लिए पीयूसी सर्टिफिकेट आता है, वो लेना जरूरी है और रिन्यू करवाना जरूरी है। लेना तो जरूरी नहीं पर रिन्यू करवाना बहुत जरूरी है। आगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉल्यूशन है वो नॉइज पॉल्यूशन, जो आप लोग करते हो क्लासरूम में करते हो ना, जो अननेसेसरी, एक्सेसिव, अनबेरेबल साउंड होता है ना, जो सुनने को नहीं पसंद आए उसे नॉइज कहते हैं। And noise as a noise pollution को जाना जाता है। Sound is pertinent to everyone. The person who loves light music, rock music is a noise for him. जिसको लाइट म्यूजिक पसंद है, अगर कोई रॉक म्यूजिक बना जाएगा उसको क्या लगेगा, नॉइज हो रहा है। अगर जिसको नॉइज सुनने की हैबिट हो गई, अगर वो लाइट म्यूजिक सुनेगा तो बोल रहे बहुत आवाज कम है। तो इसीलिए हमेशा हमें मेलोडियस साउंड में ही सारी चीजें सुननी चाहिए, not so low, not so high.
अगर हम एक्सेसिव नॉइज पोल्यूशन कर रहे हैं तो उसका रीज़न है मशीन्स फैक्ट्री में, व्हीकल के लाउड नॉइज, वो जो बुलेट और यामाहा होते हैं वो, लोग जो गाड़ी में हॉर्न बजाते रहते हैं वो, बड़े बड़े जो डीजे स्पीकर होते हैं वो, घर में जोर जोर से टीवी बजाना, सो ये सब। फिर कई बार ऊपर से जेट्स उड़ के जाना, रॉरिंग, उसके जो जेट की आवाज़ होती है, वॉर प्लेन की आवाज़ होती है, बड़े बड़े मशीन्स की जो भी आवाज़ करने वाले मशीन्स व्हीकल्स है वो सब साउंड नॉइज पॉल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं। कई लोग तो डीजे के पार्टी में पूरी रात भर ढिमचिक ढिमचिक करते रहते हैं और उसके ढिमचिक ढिमचिक के चक्कर में काफ़ी सारे लोग सो नहीं पाते हैं। काफ़ी सारे पेशेंट्स जो मरने की हालत में होते हैं या जो मरने नहीं वाले वो बेचारे भी इसके कारण घबरा के मर जाते हैं। हो भी सकता है ऐसा। नॉइज पोल्यूशन का आपको डेफनेस आ सकती है, डेफनेस मतलब सुनने की शक्ति चली जाएगी, मेंटल हेल्थ मतलब सोचने की शक्ति कम हो जाएगी, इतनी जोर जोर से आवाज़ करोगे तो इरिटेशन फील होगा आपको, गुस्सा जल्दी आ जाएगा, काम करने की इच्छा नहीं होगी। और नॉइज के कारण हवा में जितने भी इंसेक्ट्स है और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो आपके काम के वो भी मर जाएंगे। सो नॉइज पोल्यूशन से ये सब प्रॉब्लम्स होती रहती है। और नॉइज पोल्यूशन कम करने के लिए सारे के सारे मेथड्स आप इस्तेमाल कर सकते हो। आप साउंड प्रूफ सिस्टम का इस्तेमाल करो। सिनेमा हॉल में सिनेमा हॉल का आवाज़ बाहर नहीं आना चाहिए, पार्टी हॉल पब्लिक हॉल की आवाज़ हॉल से बाहर ना जाए, ऐसा डोम या रूम बनाइए। अननेसेसरी नॉइज को कम कीजिए यार, ना काम है दो घंटे का डीजे बजाना, चार चार घंटे क्यों बजा रहे हैं। ट्रीज जितने भी हो सके उतने ट्रीज क्या करेंगे, आपको ट्रीज उगाना चाहिए, क्योंकि ट्रीज क्या करते हैं, साउंड को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और नॉइज को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। आपको नॉइज सुनाई देगी नहीं अगर आपके सामने बहुत सारे ट्रीज हो गए तो, इसलिए ट्रीज उगाना शुरू कर दो। स्कूल और हॉस्पिटल के आजू बाजू में नो हॉर्न के सिंबल होने चाहिए, साइलेंट जोन होना चाहिए, लोगों को पता होना चाहिए कि यहाँ पर स्कूल है, हॉस्पिटल है, तो हॉर्न नहीं बजाना है, जोर जोर से भूम भूम वो तो करना ही नहीं है, क्योंकि वो इरिटेट करता है ना, बच्चों को भी पढ़ाई से ध्यान भटक जाता है। फायर क्रैकर सेलिब्रेशन में थोड़ा कम यूज़ करो यार, मैं तो कह रहा हूँ यूज़ ना भी करो तो अच्छा है, यूज़ करो तो काफ़ी दूर जाके करो, क्योंकि ये फटाके के भले दो दिन फोड़ते हो लेकिन थोड़ा कम ध्यान में रख के, क्योंकि दिन ब दिन पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, इसलिए जो पटाखे फायर वर्क्स है वो भी बढ़ते जा रहे हैं और इसके कारण नॉइज़ पोल्यूशन तो होने वाला है, एयर पोल्यूशन होने वाला है, दोनों चीज़ों की। रेडियो, टेलीविजन, मोबाइल फ़ोन ये सब तो पता है कम आवाज़ में सुनना चाहिए। मशीन्स और व्हीकल्स को बाहर रेगुलरली सर्विस कराओ, वहाँ सर्विस नहीं कराओगे तो उस मशीन में से काफ़ी सारी आवाज़ आएगी और वो आवाज़ नॉइज़ पोल्यूशन पैदा करेगा। जितनी भी सारी एक्टिविटीज़ हम ह्यूमन बीइंग करते हैं लैंड, वाटर और एयर को पॉल्यूट करने के लिए, ये कहीं ना कहीं तरीके से हमारे एनवायरनमेंट ने हमको जो फ्री में दिया हुआ है, नेचर ने जो एनवायरनमेंट को दिया उसको हम बिगाड़ रहे हैं, गंदा कर रहे हैं। In addition to this other activities जैसे कि सैटेलाइट लॉन्च स्पेस में, waste abandoned by astronauts in the space, artificial rain, use of different chemicals, radioactive pollution due to nuclear power, ये सब भी एनवायरनमेंट को अफेक्ट करता है, तो इसको भी कहीं ना कहीं तरीके से नहीं करना चाहिए। सम नेचुरल डिजास्टर जैसे कि volcanic eruption, earthquake, flood, environment pollute, ये सब कर सकते हैं पोल्यूशन एनवायरनमेंट में।
ये सब चीज़ें eruption, volcanic eruption, earthquake, flood, ये एनवायरनमेंट को पोल्यूट कर सकते हैं। हम सबको मेंटेन करना है एनवायरनमेंट को, हमारे अर्थ को सेव करना है और हमें खुद को यही सब करना पड़ेगा, दूसरे का वेट करना। होप आपको ये चैप्टर समझ में आ ही गया होगा। तो अगर आ गया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब बनता है। जो चीज़ आपको अच्छी लगी है वो प्लीज़ डाल दीजिए। बीच में मैंने एक क्यूआर कोड दिया था, अगर आपको लगता है कि ये मेहनती काम है तो आप डोनेट कर सकते हैं। दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये स्कैन करके आपके कैशबैक जो आते हैं वो शेयर कर सकते हैं, ताकि हमें यहाँ पर कैमरेज, नए कंप्यूटर्स लाने में मदद मिले और आगे हम और भी अच्छे वीडियोस बना सके आपके लिए फ्री में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, good day.